साथियों, स्वागत है फिर से आपका नए वीडियो में। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं होंडा कार प्लांट की तरफ से जो है वैकेंसी निकल के आई है अप्रेंटिस और एफटीए की। तो जो है किस स्टेट के लिए वैकेंसी रहने वाली है और उसके बाद जो है क्या ऑनलाइन फॉर्म फिल करना पड़ेगा और कैंपस प्लेसमेंट ये लग रहा है तो कहाँ पे जो है जाना है आपको कैंपस प्लेसमेंट में, तो सारी डिटेल पे हम बात करेंगे। तो वीडियो जो है आप पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपको पूरी जानकारी समझ में आती है। जैसे आपको पता है कि इस चैनल पे जो है ITI से रिलेटेड, रेलवे अप्रेंटिसशिप से रिलेटेड हम सारी जानकारी देते हैं, तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी जो वेबसाइट है Saurabh I T I dot com उस पर भी आप चले जाते हैं तो उससे बेनिफिट ये होता है, जैसे लेटेस्ट कैंपस प्लेसमेंट है या लेटेस्ट अप्रेंटिस है, हम जो है वहाँ पे डालते रहते हैं, आपको पता चल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है whatsapp group Telegram का, उस पर क्लिक करके जो है आप ज्वाइन कर लीजिए। अब बात कर लेते हैं कि होंडा कार प्लांट की तरफ से जो है वैकेंसी निकल के आई है हायरिंग ITI कैंडिडेट, यानी कि ITI Pass out जो कैंडिडेट हैं वही जो है इसमें वैकेंसी में एलिजिबल रहने वाले हैं। ये भर्ती जो है ओनली पंजाब और हिमाचल प्रदेश के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए रहने वाली है, क्योंकि जो है आप अदर स्टेट से हैं, यूपी से हैं, बिहार से हैं, एमपी से हैं, आप वीडियो देखेंगे आपका टाइम ख़राब होगा। जो पंजाब राज्य से हैं और उसके बाद हिमाचल राज्य से हैं वही ये वीडियो देखिएगा, क्योंकि जो है आपका टाइम ख़राब होगा और आपके स्टेट के लिए वैकेंसी भी नहीं है। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, जैसे भी आपके स्टेट की आएगी वैकेंसी तो आपको पता चल जाएगा। जैसे बात करें कि इस कैंपस प्लेसमेंट में अपेयरिंग कैंडिडेट जो हैं वो भी एलिजिबल रहने वाले हैं। ओपन यानी कि ओपन पोजीशन रहने वाली केवल जो है मेल कैंडिडेट के लिए, इसमें मेल कैंडिडेट ही एलिजिबल रहेंगे, फीमेल कैंडिडेट जो है इसमें एलिजिबल नहीं रहेंगे। इसमें अप्रेंटिसशिप की बात करें तो डेढ़ सौ जो है अप्रेंटिसशिप की पोस्ट रहने वाली है और उसके बाद जो है सौ पोस्ट की बात करें वो जो है एफटीए की रहने वाली है, यानी कि फिक्स टर्म एसोसिएट की वैकेंसी रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं कौन-कौन सी ट्रेड के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे, तो fitter, automobile machinist, turner, welder, diesel mechanic, EC यानी कि और सभी जो है डीजल मैकेनिक हो गई, ट्रैक्टर मैकेनिक, ये ट्रेड के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। जैसे बात करें कि जो है इलेक्ट्रीशियन वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं रहेंगे, जैसे इलेक्ट्रीशियन को छोड़ के अलग जो है जितनी भी टेक्निकल ट्रेड हैं वो कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे। तो जो है आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा। अब बात कर लेते हैं कि कैंपस प्लेसमेंट कहाँ लगाया जा रहा है। ये लगाया जा रहा है government ITI Ranjit avenue D block Amritsar Punjab में ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। कब लगाया जा रहा है?
ये लगाया जा रहा है 17 जुलाई 2024 को, बुधवार को ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। तो आपको जो है 17 जुलाई को कहाँ जाना है, government ITI Ranjit avenue D block Amritsar Punjab में आपको चले जाना है इस एड्रेस पे। और उसके बाद जो है आपका वहाँ इंटरव्यू टेस्ट होगा। आप जो है हमारे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने डाल रखा है इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है और उसके बाद जो है बात करें टेस्ट में क्या पूछा जाता है तो वहाँ डाल रखा है, तो वहाँ पे क्लिक करके जो है आप देख सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा और उसके बाद जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जैसे बात करें आने वाले टाइम में जितनी भी वैकेंसी वगैरह है ITI से रिलेटेड हम आपके साथ शेयर करेंगे। वेबसाइट है, इसका भी लिंक मैंने डाल रखा है, Telegram और व्हाट्सअप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए। क्योंकि जो है यहाँ पे बात करें ये होंडा कैंपस प्लेसमेंट है, वेबसाइट पे मैंने पहले ही अपडेट कर दिया था कि इसमें जो है बेसिक डिटेल क्या रहने वाली है। जैसे बात करें होंडा कार प्लांट है और उसके बाद जो है सैलरी आपकी 16,000 से 24,000 के बीच में रहने वाली है। पासिंग ईयर की बात करें तो 2021 से लेकर 23 के बीच में होनी है। तो ये सारी डिटेल हम डाल दिए हैं, तो वहाँ भी आप देख सकते हैं और उसके बाद नोटिफिकेशन आप यहाँ क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।